अब tiger 3 के Post Credit Scene से ये तो पता चला कि कबीर भारत के दुश्मन को मारने के लिए किलिंग मशीन बन चुका है, जिसे कर्नल लूथरा तक रोक नहीं पा रहे हैं। तो इसमें सबसे ज्यादा आने के चांसेस बन जाते हैं वॉर 2 में spy universe से जुड़े एक स्पेशल कैमियो के, जो कबीर को उसका सही पथ, उसका सही रास्ता दिखाएगा और जहां उसने अपने वतन के लिए ये सब क्यों और किस लिए शुरुआत की थी वो भी पता चलेगा। वॉर 2 में एक नई स्पाई गर्ल आलिया भट्ट के सबसे ज्यादा चांसेस हैं आने के, क्योंकि वॉर 2 के बाद अगली spy universe की फिल्म आलिया भट्ट के साथ होने वाली है, जो टाइगर वर्सेस पठान से पहले सिनेमा घरों में दस्तक देगी। तो आलिया भट्ट का वॉर 2 जैसी बड़ी मूवी में एक सही इंट्रोडक्शन हो सकता है spy universe के अगले पड़ाव के लिए, जहां YRF spy universe की एक बड़ी फ्रेंचाइजी को एक बड़ा बज मिलेगा। कबीर को उसके सही ट्रैक पे लाने के लिए टाइगर को भी आना पड़ सकता है और यहीं से कुछ ऐसे सीन्स ऐड किए जाएंगे जहां टाइगर वर्सेस पठान की कहानी को कनेक्ट किया जाएगा। पठान के सक्सेस के टाइम पे जॉन अब्राहम ने खुद spy universe को लेकर के कबीर यानी Hrithik Roshan के साथ जिम और कबीर को लेकर के एक स्पिन ऑफ फिल्म पर काम करने की इच्छा भी जाहिर की थी। याद रहे आपको पठान फिल्म में जिम के किरदार को अभी तक पूरी तरह से मारा नहीं गया है दोस्तों, तो ये भी सही मौका है जिम के किरदार को फिर से हमें वॉर 2 में देखने के लिए। हो सकता है जिम के कुछ पास के हिंट हमें फिल्म में देखने को मिले, जहां कबीर और जिम एक साथ काम किया करते थे और यहीं से उनके पास से ntr के कैरेक्टर की कहानी गढ़ी गई हो। ये मेरा छोटा सा प्रेडिक्शन था दोस्तों वॉर 2 को लेकर के। आपको क्या लगता है दोस्तों, प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की हर एक अपडेट आपको मिले। नीचे Instagram का लिंक है मेरा दोस्तों, उसे जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। मिलूंगा आपको अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ the AK Show में। धन्यवाद।